भाईयो और बहनों, नमस्ते! आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ स्वयम से साक्षातकार की इस कड़ी में जिसका शीर्शक है गौन वा मुख्यप्रान हम पिछली दो कड़ीों में ये डिसकशन कर चुके हैं एक बेसिक डिसकशन कर चुके हैं कि गौन पुरुष की वानी अनुसार हम लोग आगे वढ़ रहे हैं कुछ वानी हम सुन रहे हैं और कुछ उनकी वानी जो किताब के आकार में पब्लिष्ट है सच्चिदानंद स्वसाइटी द्वारा उसको फॉलो करके उस में से ज्ञान ले रहे हैं आहरण कर रहे हैं अपने जीवन में वैवार करने के लिए आईये सुनते हैं प्रग्जान पुरुष सुरिश्री बावथकुर को Ihre सुख्सम स्वहिश को डिन सुख्सम कर लेले के लिए हमारी अंछर का स्वायता चाहिए अंछर का स्वायता क्या होता है क्य आध était Anda क्या है आध भार्यों का गोती हात अध इह सขे लिए यह लिक्यून आ उना प्रा उसको पच्छ मे है पस्टाथ में है मुख्ष पर मुख्ष प्रान का साथ चुछ्टनों का बड़ा बड़ संबन्द है वो पहले बालों नहीं होता है दीरे दीरे इसको उन्हों बूती मिलते है मैं एक बार दोहरा देता हूँ प्रज्ञान पुरुष क्या बोले सुक्ष्म को लेने के लिए हमें अंदर की साहता चाहिए कोई भी फाइन चीज लेने के लिए जो ग्रॉस सिस्टम है वो उसे ले नहीं पाता है फाइन चीज को लेने के लिए सम्ठिंग फाइनर विच इस आवर इंटर्नल सिस्टम की जो fineness है, उसकी जरुरत होती है उसी बात को कह रहे हैं कि सुक्ष्म को लेने के लिए हमें कुछ अंदरूनी साहिता चाहिए उसको फिर कहां ले आ रहे हैं देखिये, अंदर की साहिता क्या है प्रानक्रिया क्या है न वायू की गती है अर्था जो प्रानक क्रिया हमारे अंदर चलती है वो केवल वायू की गती है ये एर का जो movement है उस movement से हमारे जो ये heart चलता है ये एक वायू की गती है जैसे एक pump चलता है ने simple तोर पे understanding के लिए बहुत intricate system है human body का because ये interlinked है various तरीके से लेकिन basically एक वायू की गती है जिसकी वज सारा है संचार हो रहा है ये सारी चीज़ें हो रही है तो ये प्रानक क्रिया है वायू की गती हाथ हिलता है इसे कहते हैं वायू की गती लेकिन ये है प्रान है गौनप्रान ये आ गई हमारी important बात ये जो प्रानक क्रिया चल रही है वायू की गती के रूप में ये गौनप प्रान, मुख्य प्रान के साथ चैतन्य का बराबर संबंध है, ये एक और important point है, ये पहले मालूम नहीं होता धीरे धीरे इसके अनुभूती मिलती है, ये अनुभूती तभी मिलती है, जब हम इस अध्यात्म विज्ञान की चर्चा करते हैं, नहीं तो ये अनुभूती हमें मिलती नहीं है, अमूमन जो interested नहीं है, जिनके अंदर ये भूख जगी नहीं है वो इस अनुभूती के पीछे जाते नहीं हैं, और प्रयोजन बोध नहीं करते हैं, ग्रॉस को लेके जब तक जीवन चलता है और परेशानी इतनी नहीं बढ़ जाती कि मेरे को उस परेशानी से निचाद लेना है, छुट्टी लेनी है मेरे को, तब जाके मैं दौडता हूँ इन सब चीजों के पीछे तो हम जहां पे थे गौन प्रान, मुख्रान, तत्व लोख में, एक बंगाली की किताब में प्रज्ञान पुरुष का एक प्रवचन है, जिस प्रवचन के आधार पर हम लोग आगे बढ़ रहे थे, तो उस प्रवचन में कुछ बातें हम कर चुके हैं, मैं लिंकेच के लिए कुछ रिपीट कर रहा हूँ, जो की है, जिसमें सत्य रूप से अनंत, आनंद की अनुभूती होती है, उन्हें दिव्य मानव कहा जाता है, अब ये हम लोगों ने किताब पढ़के ग्यान लिया है, कुछ लोगों ने संपर्क रखा है, अर्थात संपर्क में आए हैं किसी महा मानव के, जो लोग महा मानव के संपर्क में आए हैं, वो ही केवल इस बात को ठूली अप्रिशेट कर पाएंगे, क्योंकि उन्हों ने प्रत्यक्ष किया है, बाकी लोगों ने किताब में पढ़ा है, और अपने भक्ती भाव से उसको माना है, तो ये जिसमें सत्य रूप से अनंत, आनंद की अनुभोती होती है, अनंत आनंद का आर्थ है, never ending आनंद, तो मनुष्य किस चीज से वाकिफ है, कि अभी आनंद है, अभी निरानंद है, अभी सुख है, अभी धुक है, हाँ, अभी शांती है, अभी अशांती है, इस आनंद के अधिकारी हैं ये हम जान नहीं पाते हैं क्योंकि हमने कभी भी इस विद्या की चर्चा नहीं की है ना किसी से सुना है ना किताबों में पड़ा है ना किसी और तरीके से अध्यन किया है मैंने जिस चीज का मैंने अध्यन किया है जीवन जीने के लिए वो विद्या म हभाव नहीं होता है करता करम ये जो ये जो द्वैत भाव है मैं और मेरा राइट एं ड्रॉंग दिन और रात दिन और रात प्रतीद जरूर होते हैं लेकिन IMPACT अंदर कुछ नहीं होता है जो हमने पहले जिक्र किया है उनके अंदर होता क्या है silence in action बाहरी जगत में होता है action in action continuous movement है action हो रहा है जब मनुष्य अपने अंतर प्रकृती में अंतक करण में जाता है मन बुद्धी चित्त अहंकार ये है मेरे अंतक करण के जो अंतर इंद्रिय यानि ये system ऐसे operate करता है मन बुद्धी चित्त हंकार के रूप में अंदर से मनुष्य का तो जब ये अंदर जाता है तब ये अंदर और बाहर so it becomes action in action यहाँ पे action in silence क्योंकि एक चीज मुझे silent लगती है दूसरी चीज action में है और उसके बाद जब केंद्रिय ये जगत में चला जाता है तो वो silence personified है इश्वर तो वो इश्वर ये जगत में जब चला गया it becomes silence in action action दिख रहा है लेकिन अंदरूनी silence है किसी किसम का कोई विकार कोई change कुछ नहीं हो है मनुष्य का ऐसा नहीं होता है इसी लिए जीव बद्ध है और इश्वर जो है वो मुक्त है फ्री है इसलिए वो असीम है जीव ससीम है ये जितनी भी limitations आ जाती है वो इसी के वजह से आ जाती है और इश्वर में वो limitation नहीं है इश्वर के पीछे जो transcendental state है जो ब्रह्म आत्मा परमात्मा परमेश्वर का state है पका मै का state है वो silence in silence है वहाँ silence टूपता ही नहीं है कभी क्योंकि जगत ही नहीं है वो ए परफेक्ट state of non-duality है जिसको नित्या द्वैत कहा है प्रज्ञान पुरुष सुरी स्री बावठकुर्णे इस परफेक्ट state of non-duality जब कभी body लेकर personified होते हैं तो वो बहुत एक निराला personification होता है बहुत ही viral ऐसी बाते हैं लेकिन होती है हमने तो sangh किया है देखा है तो जैसा देखा है पूर्ण Pope से समझ में नहीं आता लेकिन समझदानी हमारी बुद्धी से होती है लेकिन जो असली समझदानी है वो जब बुद्धी जब बोधी में मिलकर एक हो उसके अंदर कोई knowledge base नहीं है ग्यानी वेक्तियों का जो knowledge base होता है जहां से वो हर बात को बोलते है जिसका knowledge base बड़ा होता है उसको हम बोलते हैं बड़ा ग्यानी है जिसका छोटा है उसको हम ignore करते हैं मानते नहीं है ये लोग जो होते हैं इनका कोई knowledge base नहीं होता है they are knowledge personified जब भी कहीं भी कोई चीज उनके अंदर से निकलती है एक तो perfect निकलती है उसके अंदर किसी किसम की कोई गलती नहीं हो सकती है भले वो सामने वाले लोग न समझें क्योंकि वो they are understanding through their limited intellect something which is coming from the state of unlimitedness so limitation वो भले ही डाल दे लेकिन इनके हां से कोई limitation नहीं होता है तो इस अनन्त आनंद इसलिए अनन्त आनंद की बात की जाती है ये अनन्त आनंद के साथ दो चीजें और हैं इनके अंदर सत चित आनंद वर्ड जो है सच्चिद आनंद हम अक्सर इस्तमाल करते हैं इसके रिल अर्थ में अगर जाएं तीन भाग में विभक्त करें सत चित और आनंद सत है eternity जो था है और रहेगा an existence which is eternal चित क्या है knowledge pure knowledge pure consciousness right absolute knowledge absolute consciousness और सत और चित जहां पूर्ण है वहाँ आनंद भी पूर्ण है वहाँ अनंद आनंद है तो जिसमें सत्य रूप से अनंद आनंद की अनुभूती होती है उन्हें दिव्य मानव कहा जाता है प्राण व चैतन्य के प्रकाश के साथ जब एकात्मता हो जाती है तब होता है दर्षन यह जो मैंने जिक्र किया अभी सत, यह सचित आनंद का जो first part है, वो प्राण व चैतन्य के साथ जब एकात्मता हो जाती है, अर्थात मुख्य प्राण के साथ, जब एकी भूत हो जाते हैं, यह मुख्य प्राण और चैतन्य में कोई फर्क नहीं है, यानि सत और चित, अर्था absolute consciousness, pure consciousness, और absolute existence, यह दोनों जब एक हो जाते हैं, तो यह जाके महा मानव की कैटेगरी में पहुंसते हैं, तो अनंत आनंद के अधिकारी भी हो जाते हैं, यह automatic है, तो यह सचित आनंद समझने के लिए विभक्त किया जाता है, लेकिन यह विभक्त होते नहीं हैं, यह एक ही है आगे कहते हैं, इसी को कहते हैं, प्राण में प्राण में होना, अर्थात प्राण के बाहर नहीं, मुख्य प्राण के अंदर ही परिपूर्न रूप से रहना, कहते हैं बोध में बोध में होना, अर्थात प्राण के बाहर नहीं, मुख्य प्राण के अंदर ही परिपूर्न के लिए बरतन में रजगुले का रस से अंदर रजगुला रखा है तो वो रजगुले के रस पे जहां से भी आप इस रजगुले के रस को छुएंगे टच करेंगे जीब से आपको वही एक ही sweetness आएगी किसी भी एंगल से कहीं से भी टच कर लीजिए वो रस से sweetness से परिपूरन है, तो प्रान में प्रान में वो प्रान से परिपूरन है, आनंद से परिपूरन है, तो वो आनंद में अवस्था उनकी हर अवस्था में है, कोई डिफरेंट डिफरेंट अवस्था वाली बात उनके अंदर होती नहीं है, रूप है प्रान की निद्रित अवस् भाव है जागरन या विज्ञान एवं बोध है महा जागरन या प्रज्ञान देखिए जब भी हम कोई स्थूल चीज को देखते हैं ग्रॉस चीज को देखते हैं उसको रूप के आकार में देखते हैं एक फॉर्म के आकार में देखते हैं तो वो सॉलिडिफाइड है यह जो स जड़ी भूत होता है, यानि the gross most exposition of consciousness होता है इस solid form में, solid form में जाके consciousness या प्रान दिखता नहीं है, कभी भी, इसलिए कह रहे हैं जड़ी भूत, अर्थात प्रान की निद्रित अवस्था, निद्रित अवस्था में जैसे हम लोग कुछ नहीं जानते हैं, ऐसा फील होता है कि a state of perfect not knowing में पहुच जाते हैं, गहरी नींद में, तो वो प्रान की निद्रित अवस्था, जब हम बाहरी रूप को देखते हैं, उसके अंदर प्रान है, निद्रित अवस्था है, पिछली कड़ी में हमने डिसकस किया था, जैसे पत्थर के अंदर से पेड निकलते हमने देख होते हैं, हाँ बहुत तो ऐसे हैं जिनको माइक्रोस्कोपिकली देखना पड़ता है, लेकिन जान है, उनमें प्रान है, ये जो गौनप प्रान मेरे अंदर काम कर रहा है, वो ही गौनप प्रान वहां भी काम कर रहा है, चाहे वो मौस के फॉर्म में हो, पेड़ पॉधे के में हो, चोटे-चोटे कीड़ों के फॉर्म में हो, कैसे भी हो, लेकिन काम वहां कर रहा है, मैं इसको तवज्जो नहीं देता हूँ, मैं इसकी तरफ एट्रेक्टिड नहीं होता हूँ, समझने की इच्छा मेरे अंदर जाकती नहीं है, आगे कह रहे हैं, नाम है स्पंदित स्पंदित, something which is vibrating, नाम जो है, is a ध्वनी, ध्वनी अर्थात एक उसका वेव होता है, एक वाइब्रेटरी अवस्था होती है, तो नाम है स्पंदित अवस्था, भाव है जागरन या विज्ञान, अब देखिये, भाव की जो सबसे उच्छ अवस्था है, वो है विशेश ज विज्ञान की अवस्था अर्थात, विज्ञान की अवस्था, जिस अवस्था से ईश्वर इस जगत की स्रिष्टी करते हैं, और हमारे अंदर भी ये भाव खेलता है, far lower state का भाव खेलता है, जिसके अंदर बहुत मिश्रण होता है, अच्छा बुरा इत्यादी का, तो रि प्राणी जगत है उसके अंदर प्रकाशित भाव जरूर होता है आगे कहते हैं बोध है महा जागरन या प्रज्ञान बोध अर्थात consciousness तो ये है ही हमारा समय फिर से समाप्त हो चला है तो इस कड़ी को हम समाप्त नहीं कर पाए अगले एपिसोड में हम जारी रखेंगे गौन वो मुख्य प्रान इस कड़ी को आईए सुनते हैं प्रज्ञान पुरुष स्री स्री बाबा ठकुर का उद्गत भजन मुख्या जाँ हम चला गलाए बागी क का शलाए चाना पुरुष कुरुष स्री बाबार आदा स्री अवैं पुरुष कैंने का में अे आएंस आप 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 आनन्द गनशाम तु मेरे जीवन का जीवन प्राणा राम जीवन का जीवन प्राणा राम आनन्द गनशाम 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 आनन्द गनशाम आनन्द गनशाम जीवन का जीवन का जीवन का जीवन का जीवन प्राणा राम मेरे प्रीतम तु सब के उर में तु ही आत्माराण देव्य महिमा अपना प्रेम से प्रकाशो प्रेम से प्रकाशो भगवान आनन्द गनशाम शाओ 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 कर दो सोम्य सोम्य तर अशेष सुंदर मधोरा मनार नयानाबिराम तु मेरा मन का मन तु प्राण का प्राण तु मेरा शाती निधान आनन्द गनशान आनन्द गनशान कर दो कर दो कर दो कर दो तू परमादमा सब के दिल में भागता में तुही प्रेम भगती का विज्ञान तू परमादमा सब के दिल में भागता में तुही प्रेम भगती का विज्ञान प्रेमिक भगत का दुही प्रेतम प्रियतमोतम परमापन राना राम आत्मरा राना राम आत्मरा आनन्द गनशान योगी का आत्म ध्यान आत्म ज्यान तो ज्याने का तो ही सत्य ब्रह्म ज्यान योगी का आत्म ध्यान आत्म ज्यान तो ज्याने का तो ही सत्य ब्रह्म ज्यान अखंड प्राध्यान मुत्ति निर्मान स्वत्ह सित्त स्वत्ह स्पूर्त पोण सुखदाम नाना राम आत्मराम आनन्द गनशाम आनन्द गनशाम तो मेरे जीवन का जीवन जीवन का जीवन जीवन का जीवन राणा राम आनन्द गनल शाम आनन्द गनल शाम आन- μέत जीवन का जीवन के जीवन वुिए जीवन कर दो में लिदिव स्पूर्त पोण